दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र से आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक राजनीति विज्ञान की प्रमुख पुस्तकें एवं उनके प्रकाशन वर्ष। दोस्तों राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र से आयोजित विभिन्न परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ आदि परीक्षाओं में पुस्तकों तथा उनके लेखकों के साथ पुस्तकों के प्रकाशन वर्ष से संबंधित कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी को ध्यान में रखकर इस वीडियो में हम परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण पुस्तकों तथा उनके प्रकाशन वर्ष को संकलित करके एक जगह प्रस्तुत कर रहे हैं ताकि आप इसे आसानी से तैयार कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, राजनीति विज्ञान की प्रमुख पुस्तकें एवं प्रकाशन वर्ष। सबसे पहले जानेंगे हम मैकियावेली की पुस्तक द प्रिंस के बारे में। तो दोस्तों द प्रिंस मैकियावेली की महत्वपूर्ण पुस्तक है और उसकी प्रसिद्धि का आधार है। द प्रिंस 1513 में लिखा गया, लेकिन इसका प्रकाशन 1532 में हुआ था। तो याद रखिएगा, मैकियावेली की पुस्तक द प्रिंस 1513 में लिखी गई, लेकिन इसका प्रकाशन 1532 में हुआ था। मैकियावेली की एक अन्य महत्वपूर्ण रचना है डिस्कोर्सेज ऑन लेवी। ये 1517 में इसका लेखन किया गया, लेकिन ये 1532 में प्रकाशित हुई। तो याद रखिएगा, द प्रिंस मैकियावेली की महत्वपूर्ण कृति है, इसका प्रकाशन 1532 में और डिस्कोर्सेज ऑन लेवी का प्रकाशन भी 1532 में हुआ था। अगली महत्वपूर्ण पुस्तक है सिक्स बुक्स कंसर्निंग रिपब्लिक और इसको मूल रूप में द रिपब्लिक लिब्रे सिक्स, जो कि जीन बोंदा की रचना है और इसको शार्ट में रिपब्लिक कहा जाता है। दोस्तों ये पुस्तक 1576 में प्रकाशित हुई थी। तो याद रखिएगा, बोंदा की पुस्तक सिक्स बुक कंसर्निंग रिपब्लिक, इसका प्रकाशन 1576 में हुआ था। एक महत्वपूर्ण पुस्तक है लेवियाथन, इसके लेखक थॉमस हॉब्स हैं और दोस्तों हॉब्स द्वारा लिखित लेवायथन का प्रकाशन 1651 में हुआ था। और ये प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है कि थॉमस हॉब्स द्वारा लिखित पुस्तक लेवायथन या लेवियाथन का प्रकाशन कब हुआ था। तो याद रखिएगा 1651 यानी 1651 में थॉमस हॉब्स की कृति लेवियाथन का प्रकाशन हुआ था। एक अन्य महत्वपूर्ण पुस्तक है the law of war and peace. देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, इसके लेखक ह्यूगो ग्रोसियस हैं।
दोस्तों, the law of war and peace इसका प्रकाशन 1625 में हुआ था और ह्यूगो ग्रोसियस को इंटरनेशनल लॉ या अंतर्राष्ट्रीय कानून का जनक कहा जाता है। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। The law of war and peace Hugo Grotius की रचना है, इसका प्रकाशन 1625 में हुआ था। उदारवाद के जनक जॉन लॉक की रचना है लेटर ऑन टॉलरेशन, इसका प्रकाशन सोलह सौ नवासी में हुआ था। तो याद रखिएगा, लेटर ऑन टॉलरेशन ये लॉक की महत्वपूर्ण कृति है, इसका प्रकाशन सोलह सौ नवासी में हुआ था। इसके अलावा देखिए लॉक की अन्य महत्वपूर्ण रचना टू ट्रिटाइज ऑन गवर्नमेंट, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है और इसमें लॉक के सभी महत्वपूर्ण राजनीतिक विचार इसमें परिलक्षित होते हैं। तो याद रखिएगा टू ट्रिटाइज ऑन गवर्नमेंट ये जॉन लॉक की कृति है, इसका प्रकाशन 1690 में हुआ था। लॉक की एक अन्य महत्वपूर्ण कृति है एसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग, इसका भी प्रकाशन 1690 में हुआ था। तो देखिए two treatise on government John Locke की कृति है, 1690 में प्रकाशन हुआ और एसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग इसका प्रकाशन 1690 में हुआ, ये भी जॉन लॉक की कृति है। देखिए दोस्तों, संविदावादी विचारकों में हाब्स, लॉक और रूसो का नाम महत्वपूर्ण है। रूसो की सामाजिक संविदा पर आधारित पुस्तक इसी नाम से है, जिसको सोशल कॉन्ट्रैक्ट कहा गया है। ये रूसो की रचना है और इसका प्रकाशन सोलह सौ बासठ में, सिक्सटीन सेवन, सेवनटीन सिक्सटी टू। याद रखिएगा, रूसो की रचना सोशल कॉन्ट्रैक्ट का प्रकाशन सत्रह सौ बासठ में हुआ था। इसके अलावा रूसो की शिक्षा पर आधारित एक पुस्तक है द एमाइल. याद रखिएगा, शिक्षा पर आधारित महत्वपूर्ण ग्रंथ जिसमें उस, उसने प्रगतिगामी शिक्षा की ओर ध्यान दिया है और ये है द एमाइल. इस कृति का प्रकाशन सत्रह सौ बासठ में हुआ था। तो याद रखिएगा, सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो रूसो की महत्वपूर्ण रचना है, सामाजिक संविदा सिद्धांत पर आधारित है, इसका प्रकाशन सत्रह सौ बासठ में और शिक्षा पर आधारित ग्रंथ द एमाइल का प्रकाशन, इसका भी प्रकाशन सत्रह सौ बासठ में हुआ था। एक महत्वपूर्ण रचना है, आप देख सकते हैं, द स्पिरिट ऑफ लॉज, तो ये मॉन्टेस्क्यू की रचना है। द स्पिरिट ऑफ लॉज कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, नहीं कुछ तो इसके लेखक के बारे में पूछा गया है। आप जान लीजिए, स्पिरिट ऑफ लॉज मॉन्टेस्क्यू की रचना है, सत्रह सौ चौरासी में इसका प्रकाशन हुआ था। 1784 में मॉन्टेस्क्यू की रचना स्पिरिट ऑफ लॉज का प्रकाशन हुआ और इस पुस्तक में उसने शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत की चर्चा की है।
अगला जो है बुक है फ्रेगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट, ये जेरमी बेंथम की कृति है। इसका प्रकाशन 1776 में हुआ था। और आप देख लीजिए दोस्तों, उपयोगितावाद के प्रमुख विचारक, प्रमुख उपयोगितावादी विचारक बेंथम की सबसे महत्वपूर्ण कृति है राजनीति विज्ञान पर introduction to the principles of morals and legislation, तो इसका प्रकाशन 1789 में हुआ था। एक बार फिर से याद रखिए, बेंथम की रचना है फ्रेगमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट, इसका प्रकाशन 1776 में, और introduction to the principles of morals and legislation ये भी बेंथम की रचना है, 1789 में प्रकाशित हुई थी। इसके अलावा देखिए दोस्तों, एक महत्वपूर्ण रचना है, आप देख सकते हैं हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, यानी ब्रिटिश कालीन भारत का इतिहास। ये पुस्तक जेम्स मिल की है। जेम्स मिल ये जॉन स्टुअर्ट मिल के पिता थे और ईस्ट इंडिया कंपनी में ये जो है सरकारी सेवा में कार्यरत थे। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया यानी ब्रिटिश भारत का इतिहास, ये जेम्स मिल की रचना है, 1818 में इसका प्रकाशन हुआ था। एक महत्वपूर्ण रचना है लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस यानी विधि शास्त्र पर व्याख्यान। याद रखिए, lectures on jurisprudence John Austin की रचना है और इसका प्रकाशन 1832 में हुआ था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस, 1832 में प्रकाशित हुई थी। अब देखिए जॉन स्टुअर्ट मिल की रचना है the principles of political economy यानी राजनीतिक अर्थव्यवस्था के सिद्धांत, ये जे एस मिल की रचना है, इसका प्रकाशन 1848 में हुआ था। इसके अलावा जॉन स्टुअर्ट मिल की एक रचना है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं यूटिलिटेरियनिज्म, जिसको हिंदी में उपयोगितावाद कहा जाए, इसका प्रकाशन 1861 में हुआ था। यूटिलिटेरियनिज्म जॉन स्टुअर्ट मिल की रचना है, 1861 में ये कृति प्रकाशित हुई थी। देखिए मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचार ऑन लिबर्टी नामक ग्रंथ में मिलते हैं, जिसका प्रकाशन अठारह सौ उनसठ में हुआ था। तो याद रखिएगा on liberty John Stuart Mill की रचना है, ये अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी। इसी तरह प्रतिनिध्यात्मक शासन पर विचार यानी consideration on representative government John Stuart Mill की रचना है, 1860 में इसका प्रकाशन हुआ था। तो ऑन लिबर्टी अठारह सौ उनसठ में, consideration on consideration of representative government 1860 में और यूटिलिटेरियनिज्म ये 1861 में प्रकाशित हुई थी। और देखिए सब्जेक्शन ऑफ वीमेन यानी स्त्रियों की पराधीनता, ये भी जॉन स्टुअर्ट मिल की रचना है, इसका प्रकाशन अठारह सौ उनहत्तर यानी 1869 में हुआ था।
अब आइए आगे बढ़ते हैं। The critique of pure reason, ये महत्वपूर्ण पुस्तक आदर्शवादी विचारक इमैनुअल कांट की है, जिसका प्रकाशन 1781 में हुआ था। देखिए, the critique of pure reason Immanuel Kant, इसका प्रकाशन 1781 में हुआ था। हीगल, हीगल भी महत्वपूर्ण आदर्शवादी विचारक हैं। आप जान लीजिए, द फिनोमिनोलॉजी ऑफ स्पिरिट ये हीगल की रचना है, इसका प्रकाशन 1807 में हुआ था। इसके अलावा J George Wilhelm Friedrich Hegel की एक अन्य रचना है द फिलॉसफी ऑफ राइट, यानी अधिकार का दर्शन। द फिलॉसफी ऑफ राइट ये दोस्तों 1821 में इसका प्रकाशन हुआ था। ये हीगल की महत्वपूर्ण कृति है। देखिए, दो पुस्तकें हैं हीगल की बहुत ही महत्वपूर्ण, द फिनोमिनोलॉजी ऑफ स्पिरिट ये 1807 में इसका प्रकाशन हुआ और द फिलॉसफी ऑफ राइट इसका प्रकाशन 1821 में हुआ था और ये दोनों ही पुस्तकें हीगल द्वारा रचित हैं। अगली महत्वपूर्ण पुस्तक ये देखिए टी एच ग्रीन द्वारा लिखित है, lectures on the principles of political obligations. देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है lectures on the principles of political obligation, ये टी एच ग्रीन की रचना है जिसका प्रकाशन 1882 यानी 1882 में हुआ था। मैन वर्सेस द स्टेट, देखिए व्यक्ति बनाम राज्य, मैन वर्सेस द स्टेट ये हर्बर्ट स्पेंसर की रचना है जिसका प्रकाशन 1884 में हुआ था। याद रखिएगा हर्बर्ट स्पेंसर व्यक्तिवादी विचारक हैं, शुरुआती विचारकों में शामिल हैं। मैन वर्सेस द स्टेट ये हर्बर्ट स्पेंसर की कृति है जिसका प्रकाशन 1884 में हुआ था। अगला देखिए physics and politics. Physics and politics के लेखक वाल्टर बेजहाट हैं। वाल्टर बेजहाट मनोवैज्ञानिक लेखकों में आते हैं। 1873 में इनकी पुस्तक फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स का प्रकाशन हुआ था। तो याद रखिएगा फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स पुस्तक वाल्टर बेजहाट की है जिसका प्रकाशन 1873 में हुआ था। और इसी तरह द इंग्लिश कॉन्स्टिट्यूशन यानी इंग्लिश संविधान ये वाल्टर बेजहाट द्वारा लिखित है जिसका प्रकाशन 1867 यानी 1867 में हुआ था। तो वाल्टर बेजहाट की दो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स 1873 में इसका प्रकाशन हुआ, द इंग्लिश कॉन्स्टिट्यूशन 1867 में प्रकाशित हुई थी। ग्राहम वालास, दोस्तों ग्राहम वालास महत्वपूर्ण जो हैं मनोविज्ञानवादी विचारक हैं। ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स यानी राजनीति में मानव स्वभाव, तो ये ग्राहम वालास की रचना है जिसका प्रकाशन 1908 में हुआ था। याद रखिएगा ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स पुस्तक ग्राहम वालास द्वारा लिखी गई है जिसका प्रकाशन वर्ष 1908 में हुआ था।
एक महत्वपूर्ण पुस्तक है the group mind, William McDougall की रचना है और विलियम मैकडूगल भी मनोविज्ञानवादी लेखक हैं जिन्होंने राजनीति में, समाजशास्त्र में मनोविज्ञान लेखन का जो है इन्होंने सूत्रपात किया है और महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक हैं जो कि राजनीति, समाजशास्त्र में मनोविज्ञान के प्रभाव का अध्ययन करने वाले विचारक हैं। इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक द ग्रुप माइंड है, ये 1920 में प्रकाशित हुई थी विलियम मैकडूगल की। अगला देखिए दोस्तों यूटोपिया। यूटोपिया महत्वपूर्ण पुस्तक है, इसको कल्पना लोक या स्वप्न लोक कहा जाता है। इसके लेखक टॉमस मूर हैं और ये पुस्तक सन 1516 में प्रकाशित हुई थी। तो यूटोपिया यानी कल्पना लोक या स्वप्न लोक, इसका प्रकाशन 1516 में हुआ था। अब आइए कार्ल मार्क्स की महत्वपूर्ण कृतियों और रचनाओं के बारे में जान लेते हैं। देखिए द पावर्टी ऑफ फिलॉसफी ये कार्ल मार्क्स की रचना है, ये 1847 में प्रकाशित हुआ था। 1947, 1847। तो कार्ल मार्क्स की रचना द पावर्टी ऑफ फिलॉसफी ये 1847 में प्रकाशित हुआ था। और देखिए द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो यानी साम्यवादी घोषणा पत्र 1848 में। याद रखिएगा द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो यानी साम्यवादी घोषणा पत्र, इसका प्रकाशन 1848 में हुआ था। The critique of political economy ये कार्ल मार्क्स की रचना है, अठारह सौ उनसठ में इसका प्रकाशन हुआ था। और देख सकते हैं वैल्यू प्राइस एंड प्रॉफिट यानी कीमत, मूल्य और मूल्य, कीमत और लाभ, इसका प्रकाशन 1865 में हुआ। और दास कैपिटल जो कि मार्क्स के प्रसिद्धि का आधार है, ये अठारह सौ सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। तो इसके अलावा भी मार्क्स की कई पुस्तकें हैं। द पावर्टी ऑफ फिलॉसफी 1847 में, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रकाशन 1848 में, क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी अठारह सौ उनसठ में, वैल्यू प्राइस एंड प्रॉफिट 1865 में और दास कैपिटल ये अठारह सौ सड़सठ में प्रकाशित हुई थी। अगला है स्टेट एंड रिवोल्यूशन पुस्तक, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये वी आई लेनिन के द्वारा लिखी गई है स्टेट एंड रिवोल्यूशन, इसका प्रकाशन 1918 में हुआ है। तो याद रखिएगा लेनिन की पुस्तक स्टेट एंड रिवोल्यूशन है जिसका प्रकाशन 1918 में हुआ था। इसके अलावा एक अन्य कृति what is to be done यानी क्या किया जाना चाहिए, ये लेनिन की कृति है, इसका प्रकाशन 1902 में हुआ था। और imperialism the final stage of capitalism यानी साम्राज्यवाद पूंजीवाद की उच्चतम अवस्था, ये लेनिन की कृति है और ये 1917 में इसका प्रकाशन हुआ था। तो याद रखिएगा imperialism the final stage of capitalism Lenin द्वारा लिखा गया और ये 1917 में प्रकाशित हुआ।
अब आइए देख लेते हैं न्यू डेमोक्रेसी। न्यू डेमोक्रेसी पुस्तक ये माओ त्से तुंग, जिनको शॉर्ट में माओ कहा जाता है, इनकी रचना है। 1940 में इसका प्रकाशन हुआ था। और ऑन कोएलिशन गवर्नमेंट माओ से तुंग की रचना है, जिसका प्रकाशन 1945 में हुआ था। न्यू डेमोक्रेसी माओ की कृति है, 1940 में इसका प्रकाशन हुआ। और ऑन कोएलिशन गवर्नमेंट माओ से तुंग की रचना है, जिसका प्रकाशन वर्ष 1945 में हुआ था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, जिसमें आपने राजनीति विज्ञान की प्रमुख पुस्तकें, उनके लेखक तथा प्रकाशन वर्ष के बारे में जाना। ये सभी पुस्तकें, उनके लेखक और प्रकाशन वर्ष परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये टॉपिक आपके विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन, राजस्थान, मध्य प्रदेश द्वारा राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र विषय से आयोजित विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को, इन पुस्तकों को, उनके लेखक और प्रकाशन वर्षों को तैयार कर लीजिएगा, ताकि परीक्षाओं में यदि ये प्रश्न आपके सामने आते हैं तो आप उनको सही सही अटेम्प्ट कर सकें। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।